तो अगर आपने हमारे चैनल की ये वाली वीडियो देख ली है तो आपको ये पता चल गया होगा कि अब god of symbiotes Knull MCU में आने वाला है। हालांकि इस बात को सोनी या Marvel ने कंफर्म तो नहीं किया है, लेकिन अब तक इन दोनों स्टूडियोज की तरफ से जितने भी रूमर सामने आए हैं उन्हें देखकर यह साफ पता लग रहा है कि सोनी वाले वेनम और नल को MCU में लाने वाले हैं। और हम सभी ये बात जानते हैं कि नल Marvel के सबसे पावरफुल विलन्स में से एक है और इसीलिए जब तक नल का नेक्रोसोर्ड उसके हाथों में होता है तब तक नल को मारना तो दूर बल्कि कोई उसे छू भी नहीं पाता है। अब दोस्तों ये तो हमने जान लिया कि नेक्रोसोर्ड के होते हुए नल को मारना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल ही है, लेकिन हाँ अगर नल का नेक्रोसोर्ड किसी तरह से उससे दूर कर दिया जाए तो क्या तब नल को मारना आसान हो जाएगा? तो इसका जवाब है हाँ भी और नहीं भी। अब नहीं इसीलिए क्योंकि नल बहुत ज्यादा पावरफुल है और इसीलिए नल अपने नेक्रोसोर्ड पर डिपेंडेंट भी नहीं है। लेकिन हाँ ये बात भी बिल्कुल सच है कि नेक्रोसोर्ड के ना होने से नल कमजोर पड़ जाता है और इसीलिए जिस टाइम पर नल के हाथों में उसका नेक्रोसोर्ड ना हो यानी कि नल निहत्ता हो तो तब शायद से Marvel यूनिवर्स के दूसरे Powerful Weapons की मदद से नल को मारा जा सकता है। तो इसी बात पे चलिए आज की इस वीडियो के अंदर हम Marvel के ऐसे Top 10 Powerful Weapons की बात करते हैं जिनकी अनोखी ताकत और खासियत की मदद से नल को मारा जा सकता है। सो ये वीडियो काफी कमाल की होने वाली है, इसलिए आप सब इसे पूरा एंड तक जरूर देखना। और अगर आप में से कोई भी हमारे चैनल को पहली बार देख रहा है तो वो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाकी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना एंड अगर आप सब नल को पसंद करते हैं तो कमेंट्स के अंदर नल का नाम जरूर लिखना। तो फिर चलिए अब हम बिना किसी देरी के आज की इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Zombie Apocalypse.
Number 10 destroyer armour. तो डिस्ट्रॉयर आर्मर एक वेपन कम आर्मर है जिसे क्रिएट किया है एसगार्ड के ऑल फादर ओडिन ने। ओडिन ने डिस्ट्रॉयर को क्रिएट किया है एसगार्डियन मेटल से, लेकिन ओडिन ने अपने मैजिक का यूज करके इसे इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग बना रखा है कि डिस्ट्रॉयर आर्मर को Marvel कॉमिक्स के अंदर उरू मेटल से भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग माना जाता है। डिस्ट्रॉयर का काम है ओडिन के वर्ल्ड की प्रोटेक्शन करना और सिर्फ यही नहीं बल्कि डिस्ट्रॉयर आर्मर सिर्फ उसी की बात सुनता है जिसके हाथों में गंगनिर होता है। एंड इसीलिए जिस तरह से याका एरो को विसल बजाकर कंट्रोल किया जाता है ठीक उसी तरह से गंगनिर को होल्ड करने वाला डिस्ट्रॉयर को अपने माइंड से कंट्रोल कर सकता है। Marvel कॉमिक्स के अंदर डिस्ट्रॉयर आर्मर को सबसे Powerful Weapons में से एक माना जाता है और सिर्फ यही नहीं बल्कि कॉमिक्स के अंदर तो डिस्ट्रॉयर ने सेलेस्टियल से भी फाइट की है, वही सारे सेलेस्टियल्स जिन्होंने यूनिवर्स को क्रिएट किया है। और अगर बात की जाए नल की तो ये डिस्ट्रॉयर आर्मर नाम का वेपन नल के सामने बहुत स्ट्रॉन्ग है और वो इसीलिए क्योंकि डिस्ट्रॉयर ना सिर्फ बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है बल्कि अपनी बॉडी से फायर को भी एमिट करता है एंड फायर एक ऐसी चीज है जो कि नल को कमजोर कर देती है, जिस वजह से डिस्ट्रॉयर का विल्डर इस वेपन की मदद से नल को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा सकता है। नंबर 9 थंडरबोल्ट। तो ये थंडरबोल्ट ओलंपियन गॉड्स के राजा ज़्यूस का सिग्नेचर वेपन है, यानी कि ऐसा प्राइमरी वेपन जिसे ज़्यूस सबसे ज्यादा इस्तेमाल करते हैं। आप सारे ओलंपियन गॉड्स में से Zeus god of the sky and thunder है, यानी कि वो ओलंपियन गॉड्स में बिजली के देवता हैं और इसीलिए जो इनका वेपन थंडरबोल्ट है उसके अंदर भी थंडर स्ट्राइक करने की पावर्स हैं। एंड इसीलिए अपने इस वेपन की मदद से जो ज़्यूस हैं वो इलेक्ट्रिसिटी को एम्पलीफाई कर सकते हैं, लाइटनिंग को चैनल कर सकते हैं, किसी पर थंडर स्ट्राइक कर सकते हैं और अगर चाहे तो अपने आसपास के पूरे वेदर को भी कंट्रोल कर सकते हैं। और हाँ, जिस तरह से फायर नल की कमजोरी है ठीक उसी तरह से लाइटनिंग से भी नल को काफी नुकसान होता है और इसीलिए अगर ज़्यूस जैसा पावरफुल ओलंपियन गॉड निहत्थे नल के ऊपर अपने थंडरबोल्ट से अटैक करें तो उस टाइम पर नल को काफी नुकसान हो सकता है।
Number eight, melt stick. तो ये वेपन बेसिकली एक ऐसा पावरफुल मेल्टिंग स्टिक है जो कि जिसके भी कांटेक्ट में आता है वो उसे पिघलाकर खत्म कर देता है। एंड Marvel के अंदर इस वेपन को यूज करता है ग्रैंड मास्टर। अब देखा जाए तो MCU के थॉर रैग्नारोक के अंदर हमने जिस ग्रैंड मास्टर को देखा था वो कॉमिक्स के हिसाब से किसी मजाक से कम नहीं था। और मैं ऐसा इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि Marvel कॉमिक्स के अंदर जो ग्रैंड मास्टर है वो एक बहुत ही ओवर पावर कैरेक्टर है। यहाँ तक कि कॉमिक्स के अंदर ग्रैंड मास्टर की जो रैंकिंग है वो Marvel के टॉप टेन सबसे पावरफुल कैरेक्टर्स में की जाती है। और इसीलिए ग्रैंड मास्टर का जो मेल्टिंग स्टिक है ये भी बहुत ही पावरफुल वेपन है। इतना ज्यादा पावरफुल कि ये जिसको भी टच करता है वो उसे पिघलाकर खाक कर देता है। एंड थॉर रैग्नारोक के अंदर हमने इस बात को नोटिस किया था कि थॉर जैसा पावरफुल एसगार्डियन गॉड भी इस मेल्टिंग स्टिक से डर गया था। और थॉर को यह भी पता था कि अगर ग्रैंड मास्टर चाहे तो वो उसे भी अपनी मेल्टिंग स्टिक से खत्म कर सकता है। और इसीलिए अगर इस मेल्टिंग स्टिक को Knull के खिलाफ यूज किया जाए तो ग्रैंड मास्टर की मेल्टिंग स्टिक बेशक से Knull को खत्म ना कर पाए, पर यह Knull को कुछ टाइम के लिए बेजान जरूर कर देगा। Number seven, God killer. तो गॉड किलर Marvel का एक ऐसा वेपन है जिसे कॉमिक्स के अंदर भी बहुत ही कम बार दिखाया गया है, लेकिन एक्चुअल में गॉड किलर वेपन पावरफुल बहुत है। असल में गॉड किलर वेपन एक स्वॉर्ड की तरह है जिसे कॉमिक्स में क्रिएट किया था ब्लैक स्मिथ ने। और ये ब्लैक स्मिथ वही कैरेक्टर है जिसने वुल्वरीन के लिए मुरामासा ब्लेड को क्रिएट कर रखा है। असल में कॉमिक्स के एक इवेंट के अंदर ग्रीक गॉड्स और जापानीज गॉड्स के बीच लड़ाई हो जाती है और फिर उस टाइम पर उसी वॉर को जीतने के लिए एंड अमात्सु मिकाबोशी को मारने के लिए ओलंपियन गॉड्स के राजा ज़्यूस सीधा ब्लैक स्मिथ के पास जाते हैं और उसे एक ऐसा पावरफुल वेपन बनाने के लिए बोलते हैं जो कि मिकाबोशी जैसे एक्सट्रीमली पावरफुल कैरेक्टर को मार सके। एंड फिर उसके बाद जाकर ब्लैक स्मिथ क्रिएट करता है गॉड किलर को। ये गॉड किलर वेपन बहुत ज्यादा पावरफुल होता है एंड जैसा कि इसके नाम से पता लग रहा है कि इस वेपन के अंदर पावरफुल से पावरफुल गॉड को मारने की भी पावर्स होती है। Number seven, Phoenix blade. तो फिनिक्स ब्लेड के बारे में मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ क्योंकि इसकी बात हमने की थी Marvel के टॉप टेन सबसे पावरफुल स्वॉर्ड्स वाली वीडियो में। अब ये फिनिक्स ब्लेड एक ऐसी पावरफुल ब्लेड है जिसके अंदर खुद फिनिक्स फोर्स की पावर्स हैं। वही फिनिक्स फोर्स जिसे Marvel के सबसे पावरफुल एंटिटीज में से एक माना जाता है। और अब क्योंकि इसी फिनिक्स की पावर्स इस ब्लेड के अंदर है, इसीलिए ब्लेड अपने सामने आने वाली हर एक चीज को काट सकती है, फिर चाहे इसके सामने कोई भी खड़ा हो, फिनिक्स ब्लेड को उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। और इसीलिए इस बात की श्योरिटी तो नहीं है, लेकिन मैं इतना जरूर कह सकता हूँ कि फिनिक्स ब्लेड के इस्तेमाल से Knull के बॉडी पार्ट्स को भी काटा जा सकता है। हालांकि वो बात अलग है कि Knull अपनी बॉडी पार्ट्स को फिर से रिग्रो कर सकता है। Number five, Odin sword. तो ओडिन स्वॉर्ड एसगार्ड के ओल्ड फादर ओडिन का सबसे पावरफुल वेपन है, एक ऐसा वेपन जिसके अंदर पूरे यूनिवर्स को मिटाने की ताकत है। और अब क्योंकि ये वेपन इतना ज्यादा पावरफुल और खतरनाक है, इसीलिए खुद ओडिन भी अपने इस वेपन का इस्तेमाल बहुत ही कम करते हैं। ओडिन के इसी वेपन यानी कि ओडिन स्वॉर्ड का इस्तेमाल करके थॉर ने सरपेंट को सिर्फ एक ही अटैक के अंदर मार रखा है। और अगर बात करें खुद ओडिन की भी, तो उन्होंने भी अपने इसी ओडिन स्वॉर्ड का इस्तेमाल करके सेलेस्टियल जैसे बींग्स का सामना कर रखा है। एंड इसीलिए ये बात भी पक्की है कि अगर ओडिन स्वॉर्ड का इस्तेमाल Knull के खिलाफ होता है तो तब ओडिन स्वॉर्ड से बच पाना Knull के लिए बहुत ज्यादा मुश्किल है। वैसे याद रहे, यहाँ पर हम Knull को बिना नेक्रोसोर्ड के कंसीडर कर रहे हैं, क्योंकि अगर Knull अपने नेक्रोसोर्ड के साथ होगा तो तब तो जो भी इन वेपन्स को लेकर Knull के सामने आएगा, Knull उन सबको लेटा लेटा के मारेगा।
Number four, ultimate nullifier. तो अल्टीमेट नलीफायर Marvel का एक ऐसा पावरफुल वेपन है जो कि अपने इस्तेमाल से किसी भी चीज को मिटा सकता है। किसी भी चीज का मतलब किसी भी चीज को। Marvel कॉमिक्स के अंदर इस पावरफुल वेपन को क्रिएट किया है वॉचर्स ने। एंड वॉचर्स के बनाए हुए इस वेपन को जितनी बार भी जिसके ऊपर भी इस्तेमाल किया गया है तब हर बार अल्टीमेट नलीफायर ने अपने सामने वाले बंदे पर काम किया है। एंड अब क्योंकि ये वेपन इतना ज्यादा पावरफुल है इसीलिए इस बात की पॉसिबिलिटी भी बहुत ज्यादा है कि ये वेपन Knull के सामने भी काम करे। Number three, storm breaker. तो storm breaker god of thunder Thor का सबसे पावरफुल वेपन है। और अगर नेडा व्हीलर के बोने ईट्री की बात माने तो ईट्री के अकॉर्डिंग स्टॉर्म ब्रेकर एसगार्ड का अब तक का सबसे पावरफुल वेपन है। एंड इसीलिए स्टॉर्म ब्रेकर को इस्तेमाल भी सिर्फ वही कर सकता है जो कि एसगार्ड पर रूल करता हो। स्टॉर्म ब्रेकर उरू मेटल से बना एक ऐसा पावरफुल वेपन है जो कि किसी भी चीज को काट सकता है। एंड सिर्फ यही नहीं बल्कि स्टॉर्म ब्रेकर थॉर की लाइटनिंग पावर्स को इतना ज्यादा एनहेंस कर देता है कि स्टॉर्म ब्रेकर के होते हुए थॉर अपने एक ही अटैक से एक पूरी आर्मी तक को मार सकता है। और इस बात का बहुत बड़ा एग्जाम्पल हमने देखा था एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर के अंदर, क्योंकि वहां पर जैसी थॉर को स्टॉर्म ब्रेकर मिला था वैसे उसने वकांडा के अंदर एंट्री ली और पलक झपकते ही थैनोस की बड़ी सी आर्मी को खाक में मिला दिया। इसके साथ ही स्टॉर्म ब्रेकर वो वेपन है जिसने छह इन्फिनिटी स्टोन्स की कंबाइंड पावर्स को भी ओवर पावर कर रखा है। एंड अगर हम बात करें Knull की तो स्टॉर्म ब्रेकर की पावरफुल लाइटनिंग अटैक्स Knull को बहुत ज्यादा डैमेज कर सकती है। बट हाँ, स्टॉर्म ब्रेकर को लेकर यही कंडीशन है कि ये वेपन अपना जलवा तभी दिखाएगा जब ये थॉर के हाथों में होगा। Number two, twilight sword. तो twilight sword fire demon Surtur का वेपन है। वही सर्टर जो कि रूल करता है मस्फेलहाइम को। सर्टर खुद में ही एक एक्सट्रीमली पावरफुल कैरेक्टर है। एक ऐसा पावरफुल कैरेक्टर है जो कि अगर अपनी इटर्नल फ्लेम के साथ हो तो तब उसे हराना ओडिन और थॉर जैसे कैरेक्टर्स की भी बस की बात नहीं है। अगर बात की जाए सर्टर के वेपन ट्विलाइट स्वॉर्ड की तो इसका ये पावरफुल स्वॉर्ड बहुत ज्यादा पावरफुल है। और वो इसीलिए क्योंकि सर्टर के इस ट्विलाइट स्वॉर्ड को क्रिएट किया गया है एक पूरी की पूरी गैलेक्सी की पावर्स को फॉर्ज करके। ट्विलाइट स्वॉर्ड पूरी तरह से फायर और लावा से भरी हुई है। इसके साथ ही इस स्वॉर्ड को तोड़ पाना भी लगभग इम्पॉसिबल ही है। And as we all know कि फायर Knull की कमजोरी है, जिससे कि Knull को ज्यादा कुछ तो नहीं होता है लेकिन वो थोड़ा सा वीक जरूर हो जाता है। एंड इसीलिए दोस्तों अगर ट्विलाइट स्वॉर्ड का इस्तेमाल Knull पर किया जाए तो तब Knull को इस वेपन से बहुत ज्यादा परेशानी हो सकती है। नंबर वन, म्योनिर। तो Mjolnir god of thunder Thor का प्राइमरी वेपन है एंड Marvel कॉमिक्स के अंदर तो इसे थॉर का सिग्नेचर वेपन भी मानते हैं। म्योनिर Marvel का एक बहुत ही आइकॉनिक वेपन है क्योंकि जिस तरह की खास पावर्स और एबिलिटीज म्योनिर के अंदर है वैसी खासियत और दूसरे किसी भी वेपन के अंदर नहीं है। म्योनिर अपने विल्डर के मन मुताबिक काम करता है और सिर्फ यही नहीं बल्कि म्योनिर की एक खासियत है कि जो भी इसके काबिल नहीं होता है वो इसे कभी नहीं उठा पाता है। हालांकि वो बात अलग है कि ये एन्चेंटमेंट उन सब कैरेक्टर्स के ऊपर काम नहीं करती है जो सभी ओडिन से ज्यादा पावरफुल है। म्योनिर की खासियत की बात करें तो इसकी मदद से इसका विल्डर इलेक्ट्रिसिटी को मैनिपुलेट कर सकता है, अपने आसपास के वेदर को अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकता है और जिस पर चाहे उस पर थंडर और लाइटनिंग के अटैक्स कर सकता है। और अगर Knull की बात करें तो Knull को इन सारे अटैक्स से बहुत ज्यादा नुकसान होता है। इसके साथ ही अगर आप सबको किंग इन ब्लैक की स्टोरी पता है तो वहां पर आप सभी ने देखा होगा कि जब गॉड वेनम Knull को मारने आता है तब वो अपने अल्टीमेट वेपन को क्रिएट करने के लिए सिल्वर सर्फर के सर्फ बोर्ड एंड थॉर के हैमर म्योनिर का यूज करता है और तब जाकर एक ऐसा पावरफुल वेपन क्रिएट होता है जिस वेपन का तोड़ खुद Knull के पास भी नहीं होता है। और दोस्तों देखा जाए तो उस वाले सीन के अंदर हमें ये बता दिया जाता है कि म्योनिर एक ऐसा पावरफुल वेपन है जिसके अंदर Knull जैसे प्राइमोर्डियल गॉड को मारने की भी पावर्स हैं और इसीलिए म्योनिर एक ऐसा वेपन है जिसके प्रॉपर इस्तेमाल से Knull को मारा या फिर हराया जा सकता है। सो, दोस्तों ये थी वीडियो Marvel के ऐसे Top 10 Powerful Weapons के ऊपर जिनमें Knull को हराने की पावर्स हैं। वैसे आपको ये वीडियो कैसी लगी ये आप मुझे कमेंट्स के अंदर जरूर बताना, और अगर आप सभी किसी और टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं तो आप उस टॉपिक के बारे में कमेंट्स के अंदर जरूर बताना। बाकी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, और अगर आपको Knull पसंद हो तो कमेंट्स के अंदर Knull जरूर लिखना। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही, इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। मैं मिलता हूँ आपसे ऐसी किसी और बेहतरीन वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।